नमस्कार दोस्तों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक विशेष जानकारी आप लोग को देनी थी। ये जो उनहत्तर हज़ार वाली जो भर्ती है, जिसकी मतलब कि आर्डर रिजर्व हो गया था 22 फरवरी को ही, लेकिन लेकिन लगातार रिजर्व तो हो गया, लेकिन फैसला नहीं आ रहा है, आर्डर नहीं आ रहा है। और इसी संदर्भ में छात्रों की जो पूरी टीम है, जो कटाफ समर्थक छात्र हैं, साठ पैंसठ कटाफ समर्थक छात्र हैं, उन लोगों की जो पूरी टीम है और योगी जी से मुलाकात करेगी। मैं भी प्रयास करूंगा कि मैं मौके पर रहूं। तो यह छात्रों की जो टीम है योगी जी से मुलाकात करेगी और यह जो आर्डर है last march तक आ जाएगा 100%। देखिए, एक बात बता दूं, कुछ यूट्यूब चैनल हैं, study gurukul की बात बात कर रहा हूँ। study gurukul मेरे न्यूज़ की कापी कर रहा है। मैं बताया था मार्च के अंतिम सप्ताह तक फैसला आ जाएगा, बिल्कुल 100% हम बताए थे। और यह बात तो उस समय भी हुई थी जब मैं वरिष्ठ अधिवक्ता से उनके चैम्बर में मुलाकात किया था। वहाँ से भी जानकारी मिली थी कि जो भी आर्डर लिखने की जो प्रक्रिया है, जो भी प्रक्रियाएं हैं, ये यह होली के पहले हो, हो, हो जाएंगी और होली के बाद, होली के बाद यानी मार्च के अंतिम सप्ताह तक जाते जाते निर्णय दे देना है, आर्डर दे देना है। यह कोर्ट की पूरी प्रक्रिया थी। तो उस वीडियो में, में भी मैं बताया था जब वरिष्ठ अधिवक्ता से चैम्बर में मुलाकात हुई थी। फिर एक वीडियो और बनाया था, उसमें भी मैं यह बात कह चुका था कि मार्च के अंतिम सप्ताह तक फैसला आ जाएगा। पूरी जानकारी मैं इकट्ठा किया था, पूरी जानकारी मैं दिया था सबसे पहले। और इस समय क्या है कि मेरे न्यूज़ की, मेरे जो न्यूज़ है उसकी कापी study gurukul नाम का कोई चैनल है वो कर रहा है। भाई आप अपनी तथ्य रखिए, किसी की न्यूज़ की कापी करने से क्या मिलता है आप लोग को? खैर छोड़िए, कोई बात नहीं है, मुझे इससे कोई शिकायत नहीं है कि उन्होंने मेरे न्यूज़ की कापी की, कोई शिकायत नहीं है, क्योंकि उन्होंने भी वही बोला, सत्य ही बोला, कोई बात नहीं है। लेकिन बात यह होती है कि जब मैं बता रहा था मार्च के अंतिम सप्ताह तक फैसला आ जाएगा, तो बहुत से लोगों को यकीन नहीं हो रहा था, बहुत से लोग कमेंट कर रहे थे, कुछ थे, बहुत से लोग नहीं थे, कम से कम दो चार दस परसेंट ही होते हैं जो नकारात्मक टिप्पणी करते हैं लगातार। तो उन लोगों से तो मैं ज़्यादा अपेक्षा नहीं रखता, लेकिन मैं पूरी प्रयास मेरे तरफ से किया गया था, पूरी कोशिश मेरी तरफ से की गई थी। और मैं ग्यारह बजे के करीब, उस दिन ग्यारह बजे के करीब मैं चैम्बर में वरिष्ठ अधिवक्ता से मुलाकात किया था।
और इस तरह से मैं पूरी जानकारी जुटाया था कि मार्च के अंतिम सप्ताह तक फैसला आ जाएगा और इस तरह से न्यूज़ की कापी किया जा रहा है। और study gurukul ऐसा नहीं है कि आज ही यह काम किया है, मेरी न्यूज़ की कापी वह बहुत दिनों से कर रहा है। जब भी मैं कोई वीडियो डालता हूँ तो मेरी न्यूज़ की कापी कर लेता है। खैर छोड़िए, कोई बात नहीं है। लेकिन एक बात आपको बता दूँ, अब वह दिन दूर नहीं है, मार्च के अंतिम सप्ताह तक जाते जाते आर्डर आ ही जाना है। और आज छात्रों की टीम योगी जी से मुलाकात भी करेगी, जबकि प्रक्रिया पहले से तय है कि अंतिम सप्ताह तक आ जाएगा, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि आर्डर न आए तो इस एक, एक बार हम योगी जी से पूरी टीम आवेदन करेगी, पूरी टीम निवेदन करेगी ताकि यह प्रक्रिया जल्द से जल्द पूरी हो जाए, आर्डर आ जाए। अगर मार्च के अंतिम सप्ताह तक आर्डर आ जाता है तो मान लीजिए अगर आर्डर आ जाता है फिर रिजल्ट निकल जाएगा। आचार संहिता या चुनाव में कोई प्रक्रिया न हो, लेकिन चुनाव जहाँ बीतता बीतेगा वहाँ जो नए विज्ञापन हैं, नए विज्ञापन हैं विभिन्न जिलों के, वह आ जाएँगे। और अगर विज्ञापन आ गया तो समझिए कोई दिक्कत नहीं है। मुझे लग रहा है कि चुनाव बीतने के बाद आठ दस दिन तक नियुक्ति पत्र आपके हाथ में होगा, आपके हाथ में नियुक्ति पत्र होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। तो यह बात सच है। और, और उतने दिन में हो सकेगा तो एल टी एल टी वाला रिजल्ट निकल जाएगा, प्रवक्ता का रिजल्ट निकल जाएगा। तो बहुत खुशी की बात है आप लोगों के लिए कि जो भी कटाफ के पार हैं वह नियुक्ति पाएँगे। देखिए, मैं कुछ बातें मैं शुरू से ही कहता रहा हूँ और लोग न जाने अब अब वो लोग कह रहे हैं जो मैं शुरू से ही कहता रहा हूँ, अब वो लोग कह रहे हैं। अब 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 कुछ लोग कह रहे हैं कि कटाफ के जितने जितने लोग पार हैं तो सब लोग नियुक्ति पाएंगे, कोई चिंता की बात नहीं है। और पहले तो वही लोग गुणांक न निकालते थे कि उनहत्तर पे जनरल सेफ है, सड़सठ पे ओबीसी सेफ है, इस तरह सेफ निकालते थे वो लोग। कहाँ गए अब लोग, अब उन लोगों का पैमाना? अब तो वही लोग बता रहे हैं कि कटाफ के जितने पार, जितने लोग कटाफ के पार हैं वो सभी लोग सुरक्षित हैं। और यह बात मैं शुरुआती दिनों से ही कहता रहा हूँ, क्योंकि मैं जानता था, मैं तभी जानता था, मैं तभी सर्वे कर चुका था कि ज़्यादा से ज़्यादा अस्सी से पचासी हज़ार लोग पास होंगे। और पचासी हज़ार में से पचासी हज़ार, देखिए पचासी हज़ार लोग पास होंगे, पच्चीस हज़ार लोग पूर्व शिक्षक हैं जो नियुक्ति पा, पत्र पा चुके हैं, वो फॉर्म डाले हुए थे और वो ऑलरेडी पास होंगे, इसमें उनके हंड्रेड प्लस आए होंगे। कुछ एल टी ग्रेड वाले हैं, आठ से दस हज़ार एल टी ग्रेड वाले छट जाएंगे। भगवान ने चाहा, हमको तो लग रहा है कि भैया देखिए कटाफ के जितने जितने लोग कटाफ के पार हैं वो भी नियुक्ति पाएंगे। और आवश्यकता पड़ी जब कुछ सीटें रिक्त हो जाएंगी किसी कैटेगरी में तो आवश्यकता पड़ेगी तो कटाफ घटाकर बाकी लोगों का लिया जाएगा।
तो बहुत ही सुनहरा अवसर है। देर भले हो रहा है लेकिन सब कुछ अच्छा होगा, देर से ही होगा लेकिन सब कुछ अच्छा होगा। तो यह बात, यह जानकारी मैं शुरुआत में दिया था कि मार्च के अंतिम सप्ताह तक फैसला आ जाएगा। यह मेरा चैनल जो PCS Pathshala है उसने यह जानकारी दी थी, मार्च के अंतिम सप्ताह तक फैसला आ जाएगा। और आज यह है कि कुछ लोग मेरी ही न्यूज़ की कापी कर रहे हैं, मेरे कोशिश को, मेरे प्रयत्न को लोग अपना उसमें फ़ायदा उठाना चाहते हैं। खैर छोड़िए, जाने दीजिए, इसका कोई मतलब नहीं है। तो अंतिम सप्ताह तक उम्मीद है, पूरी उम्मीद है कि फैसला आ जाएगा। एक बात और लोग आप लोगों से कहनी है, जो लोग मंडी परिषद चकबंदी अधिकारी या उत्तर प्रदेश पीसीएस के लिए लगे हैं, उत्तर प्रदेश पीसीएस या कोई भी राज्य स्तरीय, कोई भी राज्य स्तरीय जो सिविल सेवा है उसमें लगे हुए हैं, या रेलवे का जो स्टेशन मास्टर है उसमें लगे हुए हैं, मंडी परिषद चकबंदी अधिकारी या कोई भी राज्य स्तरीय सेवा है, सिविल की सेवा है उसमें लगे हुए हैं, तो उन लोगों के लिए मैं 27 मार्च से 27 मार्च से ऑनलाइन क्लास ला रहा हूँ। और बहुत ही सारे जो सब्जेक्ट हैं वो सारे सब्जेक्ट कवर किए जाएंगे, तो बहुत ही अच्छा और बेहतरीन क्लास होगा। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसको शेयर कर दीजिएगा, जो भी आपके पास ग्रुप होगा, फेसबुक ग्रुप होगा या व्हाट्सएप ग्रुप होगा, उसमें आप शेयर कर दीजिए। और चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइएगा। और हम देखिए, हम कोशिश यह कर रहे हैं, हम ऐसा नहीं कि बस हम न्यूज़ देने वाला काम करते हैं, न्यूज़ देने वाला काम वही कर रहे हैं लोग, जो study gurukul है, बहुत सारे चैनल हैं, वही न्यूज़ देने का काम कर रहे हैं। लेकिन मैं न्यूज़ इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि आप लोग पीड़ित हैं, आप लोग मानसिक कष्ट में हैं, इसलिए मैं आप लोगों के लिए प्रयास करता हूँ, बस बस इतना ही। नहीं तो यह PCS Pathshala जो है, यह सिविल की तैयारी करने के लिए हमने खोला है। जब मंडी परिषद चकबंदी अधिकारी, Uttar Pradesh PCS, Jharkhand PCS, Rajasthan PCS, Bihar PCS, railway में जो स्टेशन मास्टर का पद है, ऐसे बर, ऐसे गरिमामयी पदों, ऐसे प्रतिष्ठित पदों की तैयारी के लिए मैं यह एक चैनल बनाया हूँ PCS Pathshala. और मेरे पास पूरी की पूरी टीम है, कम से कम मैं अकेला नहीं हूँ, कम से कम मेरे पास तीन चार टीम, तीन चार लोगों की टीम है। अगर आवश्यकता पड़ेगी मैथ पढ़ाने के लिए तो हमारे पास M S C, M S C, M Ed, gold medallist B H U वहाँ के अध्यापक हैं। इंग्लिश की आवश्यकता पड़ेगी तो वहाँ भी एम ए हैं, बी एड हैं बी एच यू से, वह भी गोल्ड मेडलिस्ट हैं, उनको हम लाएंगे। तो इस तरह से है, पूरी टीम है, अलग-अलग सब्जेक्ट के टीचर अलग-अलग अच्छे बेहतरीन हैं। देखिए, जहाँ इतिहास की बात पड़ेगी, भूगोल की बात पड़ेगी, राज्य व्यवस्था की बात पड़ेगी, करंट अफेयर की बात पड़ेगी, एग्रीकल्चर की बात पड़ेगी, अर्थशास्त्र की बात पड़ेगी, तो वहाँ, वहाँ मैं स्वयं इन सारे विषयों को, जीएस के सारे सब्जेक्ट की क्लास मैं स्वयं लूँगा।
और अंग्रेजी गणित के अच्छे से अच्छे टीचर हैं हमारे पास। तो सिविल सेवा की तैयारी में अगर आप लोग लगे हैं और चाहते हैं तो आप 27 मार्च से ऑनलाइन क्लास कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। लेकिन इस समय अगर आप जाकर देखेंगे चैनल पर तो छियानवे सौ लोग करीब हैं। हम देखिए सब कुछ बेहतरीन लाना चाहते हैं, सब कुछ आजकल का यूट्यूब पर क्या है कि सब लोग पेड क्लास शुरू करते हैं, सब लोग लूटने का काम करते हैं, पेड क्लास चलाते हैं, उसमें आपको दो से तीन, चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार रुपया देना होता है। तो इस तरह से क्लास चलाते हैं, लेकिन हम फ्री में सब कुछ देना चाहते हैं। हम चाहते हैं निःशुल्क मिले, सबको निःशुल्क मिले। जो लोग बहुत, जो जिनके पास पैसे नहीं हैं, जो बड़े शहरों में आकर तैयारी नहीं कर सकते हैं, तो ऐसे लोगों को मैं सब कुछ निःशुल्क देना चाहता हूँ कि वो घर पे, अपने घर पे बैठकर अपने घर की दाल रोटी खाकर ऑनलाइन क्लास करें और बिल्कुल निःशुल्क अच्छे से अच्छे अध्यापकों द्वारा। तो दोस्तों बस यही चाहते हैं कि देखिए इसमें छियानवे सौ सब्सक्राइबर हैं, तो हम चाहते हैं कि हमारा मनोबल डाउन ना हो, हमारा मनोबल नीचे ना हो। हम आप लोग मेरा मनोबल बढ़ाइए, हमारा उत्साह बढ़ाइए। आप हमें थोड़ा देंगे तो हम आपको बहुत ज़्यादा देने की कोशिश करेंगे। हम चाहते हैं हमारे वीडियो को आप शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ें। अगर छियानवे सौ हैं, अगर यही आठ से दस हज़ार लोग और बढ़ जाते हैं तो हम ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करेंगे। और ये बहुत मुश्किल नहीं है, इतने ज़्यादा लोग मात्रा में जुड़े हुए हैं। अगर हर लोग फेसबुक ग्रुप पर, व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करते रहें तो बहुत कुछ ज़्यादा लोग जुड़ सकते हैं। अगर जुड़ जाएंगे तो हम आपके लिए सब कुछ निःशुल्क लाएंगे, सब कुछ निःशुल्क ही रहेगा। हम आपको टेस्ट सीरीज भी देंगे, टेस्ट सीरीज, टेस्ट सीरीज आपको देंगे जो प्रयागराज के प्रतिष्ठित कोचिंगों में जो सीरीज मिलती है उससे बेहतरीन सीरीज। और ऐसी सीरीज के लिए जानते हैं प्रयागराज के कोचिंग वाले ऐसे सीरीज के लिए, ऐसी टेस्ट सीरीज के लिए दो से तीन हज़ार रुपये लेते हैं और हम आप लोग को निःशुल्क देंगे। पाँच हज़ार प्रश्नों की एक अच्छी सारगर्भित टेस्ट सीरीज दूंगा मैं चकबंदी अधिकारी और मंडी परिषद और उत्तर प्रदेश पीसीएस के लिए, पाँच हज़ार प्रश्नों की। और अगर आप और पढ़ाने के बाद मैं दूंगा तो आप खुद अपने अंतर एक अंदर एक परिवर्तन महसूस करेंगे। अगर आप हमारा क्लास करते हैं, हमसे जुड़े रहते हैं तो परिवर्तन महसूस करेंगे। लेकिन हमारा यह रिक्वेस्ट जो है, हमारा जो एक निवेदन है आप लोगों से, यह मान लीजिएगा, आप थोड़ा बहुत साथ मेरा दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, बस इतना ही कहना था। और आप चिंता मत करिए जो भी लोग उनहत्तर हज़ार वाली भर्ती में हैं, क्योंकि यह जो भर्ती है यह मार्च के अंतिम सप्ताह तक आर्डर आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। और यह बात, यह वाक्य हमने स्वयं कहा था, PCS Pathshala का यह वाक्य था कि मार्च के अंतिम सप्ताह तक फैसला आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।